Hello learners, welcome to this video. इस video में मैं आपको सिक्स क्रॉस थ्री matrix को थ्री क्रॉस सिक्स matrix से मल्टीप्लाई करने की इजी ट्रिक बता रही हूँ यूजिंग casio कैलकुलेटर्स। यहाँ पर हमारे पास दो matrices हैं। पहला matrix X जिसका ऑर्डर सिक्स क्रॉस थ्री है, यानी कि यहाँ पर सिक्स रोज हैं R one, R two, R three, R four, R five and R six. और जो दूसरा matrix है Y, उसमें हमारे पास थ्री रोज हैं और सिक्स कॉलम्स हैं। जो वर्टिकल हैं वो कॉलम्स हैं और हमें पता है matrix कंपेटेबल होते हैं मल्टीप्लिकेशन के लिए अगर फर्स्ट matrix का number of columns second matrix के नंबर ऑफ रोज के बराबर हो, जो यहाँ पर हम देख सकते हैं। अब इसका जो रिजल्टेंट matrix होगा उसका ऑर्डर सिक्स क्रॉस सिक्स होगा, जो कि number of rows of first matrix and number of columns of second matrix से आता है। जो रिजल्टेंट matrix है एक्स इंटू वाई, उसमें हमें जो एलिमेंट्स लिखना होते हैं वो A one one, A one two, A one three इस तरह से आते हैं। यानी इससे हम डिसाइड कर सकते हैं कि A one one first row और फर्स्ट कॉलम के मल्टीप्लिकेशन से मिला है। इसी तरह से फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम के मल्टीप्लिकेशन से जो मिलेगा वो सेकंड वैल्यू होगी एंड सो ऑन। इसी तरह से ए टू वन यानी कि सेकेंड रो टू वन थ्री और फर्स्ट कॉलम, इनका मल्टीप्लिकेशन वन बाय वन होता है। जैसे अगर हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो टू इंटू वन होगा, then plus one into three होगा, फिर प्लस थ्री इंटू टू होगा और इससे जो हमें मिलेगा वो सम यहाँ पर लिखा जाएगा। इसी तरह से हमें हर एक एलिमेंट के लिए वैल्यू फाइंड करनी होगी। अब हम calculator को ऑन करेंगे, शिफ्ट के साथ मोड बटन प्रेस करेंगे और मेमोरी क्लियर यानी कि वन प्रेस करेंगे, इक्वल टू प्रेस करेंगे। तो इससे अगर कोई मेमोरी पहले से होगी तो वो हट जाएगी। अब हम या तो कॉलम के एलिमेंट्स की एक इक्वेशन बनाकर इसमें इंसर्ट करेंगे या फिर रो के एलिमेंट्स की इक्वेशन बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पर रो और कॉलम सेम नंबर्स हैं, सिक्स रोज हैं एंड सिक्स कॉलम्स हैं, इसलिए हम किसी भी एक को सेलेक्ट करेंगे। अगर हमारे पास थ्री क्रॉस फोर matrix होता तो हम उस कंडीशन में थ्री को प्रेफर करते इक्वेशन बनाने के लिए। तो अब यहाँ पर हमारे पास कॉलम वन है जिसे मैं इंसर्ट कर रही हूँ वन अल्फा ए, यानी इसकी हम इक्वेशन बना रहे हैं one A plus three B plus two C type की। तो प्लस थ्री अल्फा के साथ बी प्रेस करेंगे, plus two alpha C press करेंगे। अब हम कैलकुलेट बटन प्रेस करेंगे। अब हमसे ए की वैल्यू पूछी जा रही है, तो यहाँ पर हमें एक्चुअली फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम का मल्टीप्लिकेशन चाहिए ए वन वन फाइंड करने के लिए, जिससे हमें one into one plus two into three plus one into two मिलेगा, यानी कि वन प्लस सिक्स प्लस टू।
यानी कि 9। तो हमें ये 9 लाने के लिए जो प्रोसेस करना है वही हम इस इक्वेशन के थ्रू करने जा रहे हैं। तो अब हमने इसको इंसर्ट कर लिया है और ए बी सी की वैल्यूज़ चेंज करते जाएंगे। तो अभी हम फर्स्ट रो की वैल्यूज़ एंटर करेंगे। तो इसके लिए 1, 2 एंड 1, ये हमने ए बी सी की वैल्यूज़ इंसर्ट कर दी। इक्वल टू प्रेस करने से हमें ए वन वन पोजीशन का एलिमेंट 9 मिल गया है। अब सिमिलर मैनर में हम इक्वल टू प्रेस कर लेंगे। अब हमसे फिर से ए बी सी की वैल्यूज पूछी जा रही हैं। यहाँ पर सेकेंड रो को इंसर्ट करेंगे यानी कि 2 1 3, तो 2 इक्वल टू 1 इक्वल टू 3 इक्वल टू, ऐसा प्रेस करने से हमें मिलता है 11। और ये सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम का मल्टीप्लिकेशन है यानी कि ए टू वन पोजीशन के लिए रिजल्ट है जो कि 11 आ गया है। सिमिलर मैनर में हम थर्ड रो लेंगे 1 0 1, 1 0 1 और हमें ये वैल्यू मिल गई है 3। सिमिलरली हम बाकी वैल्यूज भी फाइंड आउट कर सकते हैं। हम रैंडमली कोई भी वैल्यू ले लेते हैं और उसको चेक कर लेते हैं कि ये आ रही है या नहीं। अब हम फोर्थ रो एंटर करेंगे यानी ए बी सी की values minus one, three and one enter करेंगे, जिससे हमें ए फोर वन की वैल्यू मिल जाएगी जो कि 10 आ रही है। अगेन हम 2 0 और 3 एंटर करेंगे, सो 2 0 3 और इसे प्रेस करने से हमें 5 और 1, ए फाइव वन की पोजीशन पर 8 मिल जाएगा। Similarly last row minus three one two है और इससे हमें minus three one two enter करने से 4 मिल रहा है यानी इस पोजीशन पर 4 आ जाएगा। अब इसी प्रोसेस को हमें कंटिन्यू करना है, बट इसमें अब कॉलम हमें 2 लेना होगा। रोज फिर हम इसी वे में इंटरचेंज करते जाएंगे। तो सेकेंड कॉलम 2 2 0 है, इसके लिए हम रिप्ले बटन पर लेफ्ट एरो को प्रेस करेंगे और यहाँ पर जो ए का कोएफिशिएंट है उसको 1 की जगह 2 कर देंगे। इसी तरह से हम नेक्स्ट एलिमेंट को भी 2 कर देंगे तो हमारा बी का कोएफिशिएंट भी 2 आ गया और जो सी का कोएफिशिएंट है उसके प्लेस पर हम 0 कर देंगे। अब हम फर्स्ट रो को सेकेंड कॉलम से मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं, तो जिसके लिए हम 1 2 1 एंटर करेंगे, 1 2 1 और इससे हमें 6 मिलेगा जो कि ए वन टू की वैल्यू है। अब सिमिलर मैनर में हम बाकी की एंट्रीज फाइंड कर सकते हैं। हर बार हमें कॉलम के अकॉर्डिंग ए बी सी के कोएफिशिएंट्स को चेंज कर देना है और फाइनली हमें ये रिजल्ट्स मिल जाएंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.